Hello friends, welcome my YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से मैं नए वीडियो के साथ आ चुके हैं अपडेट के साथ आ चुके हैं। आज की वीडियो होगी आपके लिए बहुत ही शानदार और बहुत ही अच्छी अपडेट लेकर आ चुका हूं। यानी कि आपके लिए सीएचओ की एक और जो नई भर्ती है वो आ चुकी है, उसके बारे में कंप्लीटली जो जानकारी है वो आप सभी को मैं यहाँ पर देने वाला हूँ। यानी कि कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की आपको फिर से एक नई भर्ती यहाँ पर देखने को मिलेगी, उसके बारे में कंप्लीटली जानकारी देने वाला हूँ। स्टेट हेल्थ सोसाइटी बिहार, यानी कि आप सभी को पता लग ही गया होगा कि बिहार सीएचओ की वैकेंसी है वो यहाँ पर क्या कर दी गई है, फिर से इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पर क्या कर रिलीज कर दिया गया है। कुछ टाइम पहले आप सभी को पता ही होगा ये भर्ती क्या कर दी गई थी, कैंसिल कर दी गई थी, लेकिन इस भर्ती को फिर से यहाँ पर क्या कर दिया गया है, स्टार्ट कर दिया गया है। और इस वैकेंसी की जो लास्ट डेट रहेगी वो रहेगी आपकी सत्ताईस जुलाई, ठीक है। सत्ताईस जुलाई क्या रहने वाली है, लास्ट डेट रहने वाली है, यानी कि सत्ताईस जुलाई तक आप क्या कर पाएंगे, इस वैकेंसीज को अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन इसके अंदर जो सबसे बड़ी शॉकिंग आपके लिए जो अपडेट यहाँ पर दी गई है वो ये दी गई है जनरल कैटेगरी, यानी कि आपको पता है कि पिछली वैकेंसी थी उस वैकेंसीज के अंदर भी जनरल कैटेगरी की यहाँ पर पोस्ट नहीं थी, और इस वैकेंसीज के अंदर तो आपके लिए बड़ी ही शॉकिंग अपडेट आपको देखने को मिलेगी जनरल कैटेगरी से कैटेगरी से रिलेटेड, तो उसके बारे में भी आपको जानकारी दूंगा, ठीक है। और सबसे पहले आपको बता दूं ये कहाँ आपको देखने को मिलेगा, कहाँ इसका एडवर्टाइजमेंट मिलेगा, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिएगा, आपको स्टेट हेल्थ सोसाइटी बिहार की तरफ से वैकेंसी आपको दी गई है, जिसका एडवर्टाइजमेंट नंबर पाँच दो हज़ार चौबीस आपको यहाँ पर अवेलेबल कराया गया है। Special recruitment drive against the backlog vacancy, यानी कि बैकलॉग वैकेंसीज के अगेंस्ट आपको यहाँ पर जो वैकेंसी है वो आपको यहाँ पर दी गई है। इसके अंदर आपको पोस्ट कौन कौन सी है, application invited for the community health officer, यानी कि कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की पोस्ट के लिए आपको यहाँ पर इन्वाइटेड किया गया है। हेल्थ एंड सब सेंटर आपका क्या रहने वाला है, जो सेंटर है वो आपका देखने को मिलेगा। बात करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट सैलरी के बारे में, किसकी जो सैलरी है वो आपकी कितनी देखने को मिलेगी। तो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर यानी कि सीएचओ की सैलरी आपकी चालीस हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से मिलने वाली है, यानी कि दस बत्तीस हज़ार रुपये आपका क्या रहेगा बेसिक, और आठ हज़ार आपका इंसेंटिव रहेगा। बिहार के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो यही आती है कि यहाँ पर जो बेसिक है वो बहुत ही अच्छा खासा रहता है, यानी कि बत्तीस हज़ार रुपये आपका क्या रहेगा यहाँ पर बेसिक सैलरी आपको देखने को मिलेगी, और आठ हज़ार रुपये आपका पीबीआई रहेगा। इस प्रकार से आपकी यहाँ पर बिहार के अंदर जो सैलरी है वो आपको देखने को मिलेगी। आप सभी को पता है कि बाकी अदर स्टेट के अंदर यहाँ पर ये बीस है और ये कितना, ये पच्चीस है और ये पंद्रह है, इंसेंटिव पंद्रह है, लेकिन यहाँ पर बिहार सीएचओ के अंदर उसके अंदर पंद्रह से हटाकर आठ कर दिया गया और बाकी आपको वहाँ पर उसके जो मूल वेतन है उसके अंदर वो मर्ज कर दिया गया है, ठीक है। बात कर रहे हैं वैकेंसीज के बारे में कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन इस यानी कि एक एक कैटेगरी वाइज आपको मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ कि कौन कौन सी कैटेगरी की यहाँ पर कितनी पोस्ट आपको अवेलेबल कराई गई है। टोटल आपकी यहाँ पर जो पोस्ट देखने को मिलेंगी पैंतालीस सौ आपकी क्या रहने वाली है, पोस्ट रहने वाली है, जिसके अंदर कौन कौन सी कैटेगरी के अंदर रहेंगी देख लीजिएगा। ईबीसी, ईबीसी की पोस्ट आपको तेरह सौ पैंतालीस देखने को मिलेंगी, ईबीसी एफ की पोस्ट तीन सौ इकतीस रहेंगी यानी कि फीमेल की पोस्ट, बीसी मेल की पोस्ट सात सौ दो रहेंगी और बीसी फीमेल की दो सौ उनसठ रहेंगी, एससी की बारह सौ अस्सी के आसपास और एससी फीमेल की दो सौ तीस, एसटी की पचानवे, एसटी फीमेल्स छत्तीस, ई डब्ल्यू एस एक सौ पैंतालीस, ई डब्ल्यू एस फीमेल अठहत्तर। इस प्रकार से आपकी जो पोस्ट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। यानी कि टोटल यहाँ पर जो 1500 पोस्टों का जो डिवाइडेशन है वो कर दिया गया है। और इस ये आपकी जो कैटेगरी दी गई है, यानी कि ये आपकी जो यहाँ पर कैटेगरी दी गई है, इन्हीं के अंदर पोस्ट है। आप काफ़ी सारे कैंडिडेट ये सोच रहे हैं कि यहाँ पर जनरल की जो पोस्ट है वो क्यों नहीं दी गई है, क्या जनरल के पोस्ट यहाँ पर नहीं है तो अदर स्टेट वाले जो कैंडिडेट हैं उनका क्या होगा। बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, क्योंकि अदर स्टेट वाले कैंडिडेटों का यहाँ पर क्या होने वाला है उस चीज़ के बारे में आपको यहाँ पर बताऊंगा। क्योंकि यहाँ पर जनरल की पोस्ट बिल्कुल भी नहीं दी गई है। जो पहले वाला जो एडवर्टाइजमेंट था उसके अंदर यहाँ पर जीरो जीरो दिखाया गया था, लेकिन इस वाले एडवर्टाइजमेंट के अंदर ना तो कोई जीरो जीरो दिखाया गया है, बिल्कुल यहाँ पर भर्ती ही नहीं दी गई है आपकी जनरल कैटेगरी की, ठीक है। असेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में यहाँ पर देख लीजिएगा। असेंशियल क्वालिफिकेशन बीएससी नर्सिंग वाले जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को यहाँ पर वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे। इनकी बीएससी नर्सिंग विद आपके पास क्या होना चाहिए, सीसीएचएन कोर्स आपके पास होना चाहिए, ठीक है। यानी कि बीएससी नर्सिंग के साथ अगर आपके पास सीसीएचएन कोर्स है तो आप क्या करेंगे, वैकेंसी को अप्लाई कर, कर पाएंगे। उसके बाद में देख लीजिएगा post BSc nursing candidate, GNM candidate, ये सभी इस वैकेंसीज को क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। या फिर जिन कैंडिडेटों ने यानी कि 2019 और 20 के बैच वाले भी जो साथी हैं वो इस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं। इस चीज़ को आप जरूर से ध्यान रखें। और उन्नीस बीस के अंदर जिन्होंने आई जी एन ओ यू यानी कि ये यूनिवर्सिटी है आपकी आई G N O U university के द्वारा अगर आपने सी सी एच एन किया है तो वो सी सी एच एन क्या होगा, यहाँ पर मान्य होगा। तो आप क्या कर सकते हैं, वो भी आपका जो सी सी एच एन है वो लगा सकते हैं। बाकी आपके जी एन एम वाले साथी भी वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे। B S C, post B S C सभी कैंडिडेट इस वैकेंसीज को आप अच्छे से क्लियरली क्या कर सकते हैं, अप्लाई आप कर सकते हैं। बात करेंगे इंपॉर्टेंट डेट के बारे में कि कौन कौन कब तक यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट रहने वाली है और कब तक आप इस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फीस आपकी एक जुलाई से एप्लीकेशन फॉर्म की क्या होने वाली है, स्टार्टिंग होने वाली है और लास्ट डेट रहेगी आपकी 21 जुलाई, यानी कि 21 जुलाई तक आप क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज को आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में आप इस वैकेंसीज को अप्लाई नहीं कर पाएंगे तो पूरा आपके पास एक मंथ है, ठीक है। फिलहाल में आपका पूरा एक मंथ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। किसके लिए, अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको आपको अप्लाई करने के लिए। बात करेंगे एप्लीकेशन फीस के बारे में तो अलग अलग कैटेगरी वाइज आपकी जो एप्लीकेशन फीस है वो आपको यहाँ पर दी गई है। E W S, B C, E B C के लिए आपको मेल के लिए 500, फीमेल के लिए दो सौ पचास रुपये रहेंगे। एस सी और एस टी बिहार डोमिसाइल के लिए 250 और 250 रहने वाली है। फीमेल पी डब्ल्यू डी के लिए ढाई ढाई सौ रुपये आपको जो एप्लीकेशन फीस है वो आपको पे करनी होगी। यानी कि इस प्रकार से आपकी क्या रहने वाली है, यहाँ पर जो एप्लीकेशन फीस है वो आपको देखने को मिल जाएगी। बात करेंगे यहाँ पर एज लिमिट के बारे में कि एज लिमिट कितनी रहने वाली है, तो आपको मैं बता दूं हाईएस्ट एज लिमिट आपकी यानी कि यहाँ पर एज लिमिट है वो आपकी बहुत ही अच्छी खासी आपको देखने को मिल जाएगी। ई डब्ल्यू एस मेल के अंदर जो एज लिमिट रहेगी वो आपकी बयालीस ईयर रहेगी। ई डब्ल्यू एस फीमेल की आपकी पैंतालीस ईयर रहेगी। B C E B C male female की पैंतालीस ईयर और एस सी एस टी की सैंतालीस ईयर। यानी कि हाईएस्ट आप सैंतालीस ईयर तक के जो कैंडिडेट हैं वो आप सी एच ओ की वैकेंसी को क्या कर सकते हैं, यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। मिनिमम एज लिमिट यहाँ पर ट्वेंटी वन ईयर रहेगी, यानी कि इक्कीस ईयर आपकी क्या रहने वाली है, मिनिमम एज लिमिट आपको देखने को मिल जाएगी। उसके बाद में बात करते हैं यहाँ पर कि इसकी विजिट आपको क्या करना है, इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट पर आप क्या कर सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट रहने वाली है S H S Bihar dot G O V dot in क्या है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। अगर किसी कैंडिडेट को डिटेल में यहाँ पर आपको जानकारी चाहिए, ठीक है। बाकी आपको मैं बता दूं, यहाँ पर आपको जो ये एडवर्टाइजमेंट है ये आपको देखने को मिलेगा पटना के हिंदुस्तान जो न्यूज़पेपर है उसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। और पेज नंबर बता दूं, हिंदुस्तान न्यूज़ के अंदर आपको पेज नंबर आठ के ऊपर आपको ये एडवर्टाइजमेंट है ये आज ही रिलीज किया गया है, यानी कि बुधवार की ही आपकी जो अपडेट है वो यहाँ पर रहने वाली है। और आपको यहाँ पर पेज नंबर पर आठ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अगर कोई साथी देखना चाहते हैं तो हिंदुस्तान न्यूज़पेपर पेज नंबर आठ पर आप जाके कह सकते हैं, देख सकते हैं। बाकी इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर एक या दो दिन के अंदर इसका जो ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है वो आपका क्या हो जाएगा, रिलीज हो जाएगा। क्योंकि आप सभी को पता ही होगा कि बिहार से के अंदर जितनी भी सीएचओ के पोस्ट या फिर अदर पोस्ट आती है वो सबसे पहले न्यूज़पेपर के अंदर जारी होती है और उसके बाद उसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर आती है। तो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही रहेगा कि ये आपके लिए बड़ी शानदार भर्ती रहने वाली है, यानी कि पैंतालीस सौ पदों के ऊपर भर्ती रहेगी। नई भर्ती आपको यहाँ पर दी गई है, ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। अगर डिटेल में जानकारी चाहते हैं तो विजिट कर सकते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को, state Bihar dot G O V dot in क्या है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप विजिट करें। विजिट करने के बाद आपको वहाँ पर पूरी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन ये एडवर्टाइजमेंट, ये, ये आपका जो एडवर्टाइजमेंट है या एक या दो दिन का टाइम लगेगा आपको वहाँ पर इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आने में। उसके बाद में आप विजिट करें और आप कंप्लीटली डिटेल बता दें। आपको मैंने सारी वैकेंसी यानी कि एक एक चीज़ बता दिया है कि क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, जीएनएम साथी भी वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे, बाकी और भी साथी यहाँ पर वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं। तो सारी अपडेट आपको यहाँ पर दी गई है और सभी अपडेटों के बारे में जो जानकारी है वो आपको देना जरूरी है। तो इस चैनल के माध्यम से आपको टाइम से सारी अपडेट ऐसे ही मिलती रहेंगी। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में आपको बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। आपको मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ। जैसे ही इसके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे तो आपको बिल्कुल मैं प्रोवाइड करवाने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। जय हिंद, जय भारत। प्रोवाइड करवाने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। जय हिंद, जय भारत।